मेरे प्यारे देश मासियों, आज जब हम लोकल के लिए वोकल हो रहे हैं, तो दुनिया भी हमारे लोकल प्रोडक्स की फैन हो रही है, हमारे कई लोकल प्रोडक्स में ग्लोबल होने की बहुत बड़ी शक्ती है, जैसे एक उधारण है खादी का, लंबे समय तक खादी सादग स्वास्त के दर्श्टी से ये बॉडी फ्रेंडली फैब्रिक है, और आज खादी फैशन स्टेटमेंट तो बनी ही रही है, खादी की पप्लारिटी तो बढ़ी रही है, साथ ही दुनिया में कई जगह खादी बनाई भी जा रही है, मेक्सिको में एक जगह है ओहाका, इस इ इने का काम करते हैं, आज यहां की खादी ओहाका खादी के नाम से प्रसित हो चुकी है, ओहाका में खादी कैसे पहुची ये भी कम इंट्रेस्टिंग नहीं है, दरसल मेक्सिको के एक युवां मार्क ब्राउन ने एक बार महत्मा गांधी पर एक फिल्म देखी, ब्राउन ये फिल्म देखकर बापु से इतना प्रभावित हुए कि वो भारत में बापु के आश्रम आये और बापु के बारे में और गहराई से जाना समझा, तब ब्राउन को एहसास हुआ कि खादी के बले कपड़ा ही नहीं है, बलकि ये तो एक पूरी जीवन पद्धती है, इसस किस तरह से ग्रामीन, अर्थेववस्ता और आत्मनिर्भरता का दर्शन जुड़ा है, ब्राउन इससे बहुत प्रभावित हुए, यहीं से ब्राउन ने ठाना कि वो मेक्सिको में जाकर खादी का काम शुरू करेंगे, उन्होंने मेक्सिको के ओहाका में ग्रामीनों को खादी एक ब्रांड बन गया है, इस प्रोजेक्ट की वेबसाइट पर लिखा है, इस वेबसाइट में मार्क ब्राउन का बहुती दिल्चस्प इंटर्वी भी मिलेगा, वे बताते हैं कि शुरू में लोग खादी को लेकर संदेह में थे, परंतु आखिरकार इसमें लोगो की जरूतों को पूरा करते हैं, तो फिर लोग भी आप से जुडने चले आते हैं